Hello friends, you are most welcome in our channel Tutorial Planet. मैंने सोचा तो नहीं था कि इस चैप्टर का बनाऊंगा वीडियो, क्योंकि ये बहुत बड़ा चैप्टर है। फिर भी मैंने जो कहानी पढ़ा तो मुझे ये नाटक बहुत ही अच्छा लगा, तो मैंने सोचा कि चलो आप लोग भी पढ़िए इसे अच्छे से। तो चलिए पढ़ते हैं इस स्टोरी को, इस नाटक को, और एंजॉय करते हैं। ठीक है, इस, इसके राइटर हैं Anton Chekhov, जिनका जन्म 1860 में और इनकी मृत्यु 1904 में हुई थी। ये ड्रामेटिस्ट थे, ड्रामा लिखते थे एंड शॉर्ट स्टोरी राइटर, और छोटी-छोटी कहानियाँ भी लिखते थे। ऑफ रसिया, रसिया के ये थे। Was a doctor by profession, ये प्रोफेशन से तो डॉक्टर थे, मतलब इनका पेशा डॉक्टरी का था, डॉक्टर थे ये, लेकिन ये ड्रामा लिखते थे और कहानियाँ भी लिखते थे। He began his literary career, इन्होंने जो साहित्यिक जीवन है, साहित्यिक कैरियर है, मतलब लिटरेचर के क्षेत्र में जो इन्होंने अपना कैरियर बनाया, बाय राइटिंग कॉमिक स्केचेस, इन्होंने कॉमिक स्केचेस बनाए। आ, स्केच का मतलब होता है चित्र बनाना। आपने कॉमिक्स बुक्स आता है कहानियों का, कॉमिक वाला बुक, चित्र वाला, ठीक है, तो वो आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा तो आप समझते होंगे कॉमिक जो बुक होता है, तो उसका स्केच ये बनाते थे। He lived in Russia, ये रस-, रशिया में रहते थे। During the rule of the Tsars, Tsar का जब शासन था, रूस के सम्राट को जार कहा जाता था, तो जार का जब शासन था रसिया में, तब ये रसिया में थे 1860 में और 1904 तक। और इम्पेरर्स, उन्हें जार कहा जाता था या सम्राट कहा जाता था। His works present an accurate picture of the Russia of his day, उनके दिनों में, इनके दिनों में रसिया का जो एक्यूरेट पिक्चर है, रसिया का जो एकदम, अ, एकदम सही सही जो चित्र है उनके समय में, वो उसको प्रेजेंट करते हैं, उन्हें हम लोगों के सामने रखते हैं कहानियों के माध्यम से। They also explore the depths of human emotion, वो एक्सप्लोर करते हैं, बताते हैं जो ह्यूमन जो इमोशन होता है, जो मानव की जो, अ, भावना होती है, उनको एकदम गहराई से ये बताते हैं। Chekhov introduced to the stage the realistic problems of common people. Common people का जो आम आदमी है उसका जो रियलिस्टिक प्रॉब्लम्स है, जो असली जो समस्याएं हैं, उन्हें चेखोव ने इंट्रोड्यूस करवाया, उससे सबको परिचित करवाया अपने लेख के माध्यम से। His works often show, उनकी जो किताबें हैं अक्सर दिखाती हैं a comic attitude towards the behaviour expected from the elite of that time. उस समय, उस समय के जो इलाइट लोग थे, जो, अ, अच्छे यो-, लोग थे, कुलीन लोग जो थे, इलाइट पर्सन्स, उनसे जो लोग एक्सपेक्ट करते थे, जो आशा करते थे उनसे, जिस बिहेवियर का, जिस व्यवहार का, उनके कॉमिक एटीट्यूड को हमें बताते हैं, ये दिखाते हैं, ठीक है। मतलब उस समय, इनके समय में जो रसिया के जो कुलीन लोग होते थे, उनका जो एटीट्यूड होता था, उनका जो रवैया होता था, वो कैसा होता था, उसे एक कॉमिक तरीके से, कॉमेडी की तरीके से, हास्य की तरीके से ये हमें दिखाते हैं। इवन his saddest plays, जबकि उनका जो सबसे जो दुख दुखद नाटक है, जो सबसे उदास वाला जो नाटक है, कंटेन ह्यूमर, उस उदास वाले नाटक में भी ह्यूमर दिखाई पड़ता है, मतलब हास्य दिखाई पड़ेगा, हंसी दिखाई पड़ेगी। हिज कॉमेडीज़, उनकी जो कॉमेडीज़ है, are based on recognisable human weakness, मानव की जो कमजोरी होती है, जो रिकॉग्नाइजेबल ह्यूमन वीकनेस है, जो पहचानने योग्य मानव की जो कमजोरी है, उस पर आधारित होता है। हेंस, इसलिए दे पोर्ट्रे ह्यूमन लाइफ, वो मानव जीवन का चित्रण करते हैं, मानव जीवन का चित्र खींचते हैं, इन अ सेंसिटिव वे, एक सेंसिटिव तरीके से, एक संवेदनशील तरीके से। हिज इम्पोर्टेंट वर्क्स, उनकी कुछ प्रमुख किताबें इंक्लूड, जिसमें हैं, शामिल हैं, Uncle Vanya, the Three Sisters and the Cherry Orchard. He had a considerable influence, उनका एक कंसिडरेबल इन्फ्लुएंस था। कंसिडरेबल इन्फ्लुएंस का मतलब होता है बहुत ज़्यादा प्रभाव था। कंसिडरेबल का मतलब होता है बहुत ज़्यादा विशेष, और इन्फ्लुएंस का मतलब होता है प्रभाव। तो उनका बहुत ज़्यादा प्रभाव था on twentieth century of drama. बीसवीं शताब्दी में जो ड्रामा थी, जो बीसवीं शताब्दी में जो ड्रामा लिखी जाती थी, उन पर इनका विशेष अधिकार, मतलब विशेष प्रभाव था। George Bernard Shaw, George G B Shaw पूरा नाम है, जी बी शॉ शॉर्टकट में, और पूरा नाम है George Bernard Shaw, paid tribute to him in Heartbreak House. एक किताब का नाम हार्ट ब्रेक हाउस, जिसे जी बी शॉ ने लिखा था, इन्हें ही ट्रिब्यूट करने के लिए, इन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए उन्होंने ये किताब लिखी। इस किताब में उन्होंने इनको श्रद्धांजलि दी है हार्ट ब्रेक हाउस में। इसके लेखक ये नहीं है, Anton Chekhov नहीं है, इस हार्ट ब्रेक हाउस के लेखक हैं G B Shaw, George Bernard Shaw. The present comedy, ये जो प्रेजेंट कॉमेडी है आप लोगों के सामने जो हम आज पढ़ेंगे, हो सकता है कि एक वीडियो में कंप्लीट ना हो सके तो मुझे दूसरा वीडियो भी बनाना पड़े, ठीक है, क्योंकि लंबा चैप्टर है तो एक वीडियो में कंप्लीट नहीं हो पाएगा, शायद हो जाएगा तो बढ़िया है। और दूसरा वीडियो Part 2 आप लोग ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो तो आप लोगों को अच्छा लगता है, लाइक भी करते हैं, कमेंट भी करते हैं, तो थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो ज़्यादा सपोर्ट और मिल जाएगा। और कमेंट ज़रूर करें कि कैसा लगा, आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। द प्रेजेंट कॉमेडी, ये जो प्रेजेंट कॉमेडी है, A Marriage Proposal presents कैरेक्टर्स, वो ऐसे कैरेक्टर्स को दिखाती है, प्रेजेंट करती है, who cause their own discomfort, जो अपने discomfort के खुद कारण है। मतलब अपने discomfort का मतलब होता है आराम नहीं, ठीक है, अपने बिना आराम के, मतलब उनको जो कष्ट होता है, कष्ट के खुद कारण है, खुद वे अपने कष्ट के, वो मतलब वो उन उनकी वजह से उनके पास जो कष्ट होता है लोगों के पास, उसको वो दिखाए हैं इस कॉमेडी में। तो चलिए हम लोग एक कॉमेडी पढ़ते हैं जिसका नाम है A Marriage Proposal. सबसे पहले तो कोई भी नाटक जो होता है वो देखने से पहले, वो समझने से पहले उसमें जो कैरेक्टर्स होते हैं, उनका जो किरदार होता है, उनको पहले अच्छे से समझ लीजिए। इसमें तीन लोग हैं इस कहानी में। पहला है Stepan Stepanovich Chooboukov, जो एक Land Owner है, जो एक ज़मीन का मालिक है, ठीक। क्या नाम है उसका? Stepan Stepanovich Chooboukov. और दूसरा है उसकी बेटी है Natalia Stepanova, वो 25 इयर्स की बेटी है और इसी की बेटी है, चुबुकोव की बेटी है, ठीक। और तीसरा जो कैरेक्टर है जिसका नाम है Ivan Vassilievich Lomov, जो इनका पड़ोसी है, their neighbour, a healthy and well fed, एक एकदम तंदुरुस्त व्यक्ति और अच्छे से खाया पिया, मतलब मोटा सोटा व्यक्ति, बट लेकिन टेरिबली hypochondriac Landowner. वो जो है वो एक, वो भी एक Land Owner है, ज़मीन का मालिक है, लेकिन वो है क्या? वो है hypochondriac. Hypochondriac का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जिसे अपने शरीर को लेकर के काफ़ी चिंता होती है, मतलब उसके शरीर में, उसके बॉडी में कोई बीमारी नहीं है, लेकिन बस उसको लगता रहता है कि मेरा सर दर्द कर रहा है, मेरे पेट में कुछ हो रहा है, मेरे दिल में मेरा दिल धड़कन बढ़ गया है, मेरे मतलब उसके बॉडी में अलग अलग उसके सोच से सोच से उसको होता है कि मुझे ये हो रहा है, मुझे ये हो रहा है, मुझे तबीयत ख़राब है। तो ऐसा व्यक्ति जिसके शरीर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी उसको लगता रहता है कि मुझे ये प्रॉब्लम है, तो उसी व्यक्ति को कहते हैं hypochondriac. तो ये जो व्यक्ति है Ivan Vassilievich Lomov, वो एक hypochondriac है, मतलब इस ये एकदम तंदुरुस्त व्यक्ति है, हेल्दी व्यक्ति है, लेकिन इसको लगता रहता है कि मुझे कोई ना कोई बीमारी है, ठीक। तो तीन लोग हैं, पहला है स्टीफन Stepan Stepanovich Chubukov, दूसरी है इसकी बेटी Natalia Stepanova, और तीसरा है Ivan Vassilievich Lomov, ठीक। अब क्या है देखिए, the action takes place in the drawing room. ये जो एक्शन है, ये जो ड्रामा है, वो ड्राइंग रूम में स्टार्ट होता है, और वो किसके ड्राइंग रूम में? चुबुकोव कंट्री साइड। वो जो चुबुकोव है, ये जो बाप है, मतलब उस बेटी के जो पिता हैं, Land Owner जो है, ज़मीन का मालिक, उसका जो कंट्री साइड है, कंट्री हाउस, कंट्री हाउस कहते हैं जो बड़े बड़े लोग होते हैं, अमीर लोग, वो अपना मन बहलाने के लिए गांव में, गांव मतलब ग्रामीण इलाके में घर बनाते हैं, एक फार्म हाउस टाइप का घर बनाते हैं, उसी को कंट्री हाउस कहा जाता है। ठीक, तो चुबुकोव के कंट्री हाउस में ये पूरा का नाटक जो है ये शुरू होता है, स्टार्ट होता है। Chubukov and Lomov, the latter enters wearing tails and white gloves. ये जो लोमोव है, जो उसका पड़ोसी है चुबुकोव का, वो इंटर करता है चुबुकोव के घर में। ठीक, उसने ग्लव्स पहने हैं और टेल्स जो है एकदम नया नया कपड़ा पहन के उसके घर में आया है। ठीक, चुबुकोव कहता है going over to welcome his guest, अपने गेस्ट को, किसी के घर में कोई आता है तो वो उसका गेस्ट ही होता है। ठीक, तो अपने गेस्ट को welcome करने के लिए, स्वागत करने के लिए वो जाता है। ठीक, चुबुकोव गेट खोलता है, दरवाज़ा खोलता है और कहता है why of all people my old friend, कैसे हो मेरे दोस्त इवान वेसिलविच, इवान वेसिलविच मेरे दोस्त कैसे हो। How nice to see you, तुम्हें देखकर कितना अच्छा लगा। शेक्स हैंड है, हाथ मिलाता है। This really is a surprise old boy, how are you, तुम्हें देखकर एकदम मैं आश्चर्यचकित हूँ, ये तो एक सरप्राइज है, कितने दिनों के बाद तुम आए हो, कैसे हो। लोमोव कहता है वेरी वेल, मैं एकदम ठीक हूँ, thank you और thank you. And may I ask how are you, और क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आप कैसे हैं। Chubukov, not bad at all, मैं एकदम, मैं भी एकदम ठीक हूँ, एकदम बुरा नहीं हूँ, मैं एकदम ठीक हूँ मेरे पुराने दोस्त, my old friend. With the help of your prayers and so on, तुम्हारे दुआओं से मैं एकदम ठीक हूँ। प्लीज़ हैव अ सीट, कृपया बैठ जाओ। Now really it is not very nice of you to neglect your neighbours. देखो ये बहुत बुरी बात है, अपने पड़ोसी को नेग्लेक्ट करना ये बहुत बुरी बात है, क्योंकि बहुत दिन के बाद तुम आए हो। My dear boy, and what are you all dressed up for, और तुमने ये जो कपड़े पहने हैं ये किस लिए पहने हैं। Morning coat, gloves and so on, morning coat पहना है तुमने, ग्लव्स पहना है, ऐसा क्यों? और भी बहुत कुछ पहन के आए हो, क्यों? Are you off on a visit old boy, क्या तुम कहीं पर घूमने के लिए जा रहे हो? Lomov, no I am just calling on you, नहीं नहीं मैं बस आपके पास आया हूँ। लोमोव कहता है माई एस्टीम्ड नेबर, मेरे सम्मानित पड़ोसी, मेरे अच्छे पड़ोसी, मैं आप ही के पास आया हूँ। Chubukov, but why the morning coat old friend, लेकिन ये मॉर्निंग कोट पहन के क्यों मेरे दोस्त? देखिए चुबुकोव जो है वो 35 साल का एक लड़का है जिसकी शादी नहीं हुई है, मतलब लोमोव जो है, लोमोव वो 35 साल का एक लड़का है जिसकी शादी नहीं हुई है, और ये चुबुकोव जो है वो नटालिया के पिता हैं, जो इस अब पिता है तो ज़रूरी है, ज़रूर है कि लोमोव से बड़े ही होंगे। और लोमोव जो है वो चूँकि वो सोच रहा था, सोच रहा है कि अब मैं 35 साल का हो गया हूँ तो शादी की एज भी हो गई है, तो क्यों ना नटालिया से शादी कर ली जाए और उसकी वो पड़ोसी भी है। तो वो अपने शादी का प्रपोजल लेकर के, शादी करने के लिए वो चुबुकोव के पास एकदम तैयार होकर के सुबह सुबह वो जाता है, ठीक। उसके बाद दोनों में जो है वो बातचीत शुरू होती है, ठीक। चलिए देखते हैं। तो चुबुकोव पूछता है उससे, but why the morning coat old friend, this isn't new year day. देखो आज तो नया साल भी नहीं है, फिर भी ये एकदम नया नया कोट सब पहन के क्यों? Lomov, well you see the fact of the matter is, देखो जो देखिए वो जो असली बात है, टेक्स his arm, अपना हाथ एकदम ऐसे कोई भी अब मन की बात, अब शादी की बात करने के लिए गया है तो इसे डर एकदम हिचक हो रही है। डर डरते हुए इसके मन में अलग अलग प्रश्न है कि वो मानेंगे या नहीं मानेंगे, कि क्या होगा नहीं होगा पता नहीं। तो अपना हाथ पर हाथ ऐसे बांध करके वो पूछता है, बोलता है, I have burst in on I have burst in on you like this, मैं ऐसे ही बिना पूछे आपके पास आ गया बिना मतलब का। स्टीफन स्टेप स्टेपानोविक, उसका नाम है, चुबुकोव का पूरा नाम था स्टीफन Stepan Stepanovich Chubukov. तो वो कहते हैं, लोमोव कहता है कि देखिए स्टीफन स्टेपानोविक, मैं आपके पास ऐसे ही आ गया बिना मतलब का। बस्ट इन का मतलब होता है पहुंच जाना, ऐसे ही अचानक से पहुंच जाना कहीं पर। माई एस्टीम्ड नेबर, मेरे प्यारे पड़ोसी, in order to ask a favour of you, मैं आपसे कुछ पूछने के लिए आया हूँ। आप अपनी बेटी की शादी उससे होगी या नहीं, वो बस वही पूछने के लिए आया था। तो बोल रहा है कि in order to ask a favour of you, मैं आपसे कुछ पूछने के लिए आया हूँ। I have already had the honour more than once of turning to you for help and you have always, ठीक, मैंने कई बार ऐसा हुआ, I have already had the honour more than once, एक बार से ज़्यादा मुझे कई बार ऐसा सम्मान मिला, मुझे मौका मिला, of turning to you for help, कि मैं आपके पास हेल्प के लिए आऊँ, मैं आपके पास कई बार हेल्प के लिए मदद मांगने आया, एंड you have always, और आपने हमेशा मेरी मदद की है। सो टू स्पीक, उफ, अब लोमोव से बोला नहीं जा रहा है, हिचक हो रही है उसको, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि बट फॉरगिव मी, लेकिन मुझे माफ़ कर दीजिए, माई नर्व्स, मेरी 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 हिम्मत नहीं हो रही है बोलने की। I must have a sip of water, मुझे थोड़ा पानी मिलेगा? डियर स्टीफन स्टेपानोविक, मुझे थोड़ा पानी मिलेगा? ड्रिंक सम वाटर, थोड़ा पानी पीता है वो लोमोव, लेकिन बोल नहीं पाता है कि मुझे आपकी बेटी से शादी करनी है। उसके बाद चुबुकोव असाइड, चुबुकोव कहता है, सोचता है अपने मन में, ही इज़ आफ्टर मनी, लगता है वो पैसे के लिए आया है। फैट चांस, अच्छी चांस है, अच्छा मौका है।
To Lomov, what is it, क्या बात है माय डियर फेलो, क्या बात है मेरे प्यारे साथी, मेरे दोस्त। लोमोव कहता है वेल यू सी, जैसा कि आप जानते हैं, माई स्टेपन डेरे डेरोविक, डेरोविक, उफ, मेरे प्यारे <laughs> स्टीपन डेरोविक। देखिए ये उस इतना नर्वस है ये बंदा कि उसका जो उसका क्या नाम था, स्टीपन स्टेपानोविक, और ये उनको क्या बोल रहा है, स्टीपन डियरोविक, उह आई मीन डियर स्टेपानोविक, मेरा मतलब डियर स्टेपानोविक, उफ I mean my nerves are in terrible condition, मेरी जो हालत है वो एकदम टेरिबल है, मेरी एकदम हालत ख़राब है कि मैं बोल नहीं पा रहा हूँ। Which you yourself are so kind as to see, जैसा कि आप देख सकते हैं। In short you are the only one, सिर्फ आप ही हैं, हु कैन हेल्प मी, जो मेरी मदद कर सकते हैं। ऑल दो यद्यपि, ऑफ कोर्स बेशक, I have done nothing to deserve it, और मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है कि आप मेरी मदद करें, लेकिन फिर भी, and it and I don't ever have the right to count on your help, और मुझे कोई हक नहीं है कि मैं आपके मदद के मदद के भरोसे रहूं, क्योंकि मैंने ऐसा कुछ किया ही नहीं है कि मैं आप मेरी मदद करें। तो चुबुकोव जो हैं वो नटालिया के पिता, वो कहते हैं now now don't beat about the bush, अब देखो इधर उधर की बातें मत करो old friend, out with it. Well अब एकदम जल्दी से बोलो क्या बात है। लोमोव कहता है ऑल राइट, एकदम ठीक है। हेयर यू आर, देखिए the fact of the matter is, बात यह है, I have come to ask for your daughter Natalia's hand in marriage. मैं आपके पास, I have come to ask for, मैं आया हूँ मांग करने के लिए, कुछ मांगने के लिए। और क्या मांगने के लिए? योर डॉटर, आपकी बेटी, नटालियाज हैंड, नटालिया का हाथ, इन मैरिज, शादी में आपकी बेटी का हाथ मांगने के लिए आया हूँ। चुबुकोव ओवरजॉयड, एकदम खुश होते हुए चुबुकोव बोलता है, my dearest friend Ivan Vasilievich, मेरे प्यारे दोस्त Ivan Vasilievich, could you repeat that, क्या तुम फिर से दोहरा सकते हो? I am not sure I heard right, मैं श्योर नहीं हूँ जो मैंने सुना है, क्या तुम फिर से बोल सकते हो? Lomov, I have the honour of asking, मुझे गर्व है कि मैं आपसे पूछ रहा हूँ, सम्मानित हूँ मैं, मैं बहुत खुश हूँ। चुबुकोव बोलता है ब्रेकिंग इन, अंदर ही अंदर, my oldest and dearest friend, मेरे पुराने और प्यारे दोस्त, I am so delighted and so on, मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। उसके बाद वो कहते हैं यस रियली, हाँ सच में, and all that sort of things, और वो सभी चीज़ें। हगिंग एंड किसिंग हिम, उसे हग करता है वो चुबुकोव, लोमोव को हग करता है, किस करता है, और वो कहता है, क्या कहते हैं वो?
I have, कहते हैं I have been yearning for this for ages, मैं कई वर्षों से इसकी प्रतीक्षा कर रहा था कि तुम कब मेरी बेटी का हाथ मांगो। मैं चाहता ही था कि तुम मेरी बेटी का हाथ मांगो, मैं तुम्हारे, तुमसे अपनी बेटी की शादी कराना चाह, चाह ही रहा था। It's been my constant desire, ये मेरी तीव्र इच्छा थी। शेड्स अ टीयर, एक आंसू टपकाते हुए बोलता है। And I I have always loved you like a son, और मैंने हमेशा तुम्हें अपने बेटे की तरह प्यार किया है। यू वंडरफुल पर्सन, तुम एक बहुत ही अच्छे व्यक्ति हो। You may God grant you love and guidance and so on, भगवान तुम्हें बहुत सारा प्यार दे, भगवान तुम्हारी, तुम्हें रास्ता दिखाए और भी बहुत कुछ। It has been my most fervent wish, ये मेरी बहुत ही तीव्र इच्छा थी, उत्कट इच्छा थी। But why I am standing here like a blockhead, लेकिन मैं यहाँ मूर्ख की तरह खड़ा क्यों हूँ? I am dumbstruck, मैं तो एकदम हक्का बक्का हो गया भाई साहब। By the sheer joy of it, इस बात की खुशी से मैं एकदम हक्का बक्का हो गया हूँ। कंप्लीटली डम्बस्ट्रक, मैं एकदम पूरी तरह से हक्का बक्का हूँ, मतलब एकदम मैं खुश हूँ। ओह, with all my heart and soul, मैं एकदम दिल से, एकदम आत्मा से खुश हूँ। I will go get Nata, Natasha and so on, मैं जाता हूँ और अभी नताशा को बुला के लाता हूँ। लोमोव डीपली मूव्ड, एकदम दिल से पिघल जाता है लोमोव, ठीक, और कहता है Stepan Stepanovich my esteemed friend, मेरे अजीज दोस्त, do you think I may count on her accepting me, क्या मैं उस पर भरोसा कर सकता हूँ, क्या वो मुझे एक्सेप्ट करेगी? चुबुकोव कहता है उस पर, a handsome devil like you, तुम्हारे जैसा नौजवान, how could she possibly resist, वो खुद को कैसे रोक सकती है, कैसे मना कर सकती है। She is madly in love with you, वो तुम्हारे प्यार में पागल है। डोंट वरी, चिंता मत करो, मैडली एकदम पूरी तरीके से पागल है वो। And so on, I will call her right away, मैं तुरंत उसे बुला कर लाता हूँ, रुक जाओ। उसके बाद सीन टू, दूसरा दृश्य होता है जब नटालिया वहाँ पर आती है। लेकिन सीन टू में यह है कि लोमोव खुद से बातें कर रहा है अकेले में, चूँकि चुबुकोव तो अपनी बेटी को बुलाने के लिए चले गए अंदर, घर के अंदर, और लोमोव बेचारा अकेले बैठ करके बातें कर रहा है। अकेले में वो बरबरा रहा है धीरे धीरे, इट्स सो कोल्ड, बहुत ठंड है, I am shaking all over, मैं पूरी तरीके से कांप रहा हूँ। Like before a final exam, जैसे किसी का एग्ज़ाम होता है और एग्ज़ाम से पहले वो डरता है, उसी तरह से मैं कांप रहा हूँ, क्योंकि उसके लिए भी तो ये एग्ज़ाम ही था। द इम्पॉर्टेंट थिंग, और सबसे महत्वपूर्ण बात ये है, is to make up your mind, अपने दिमाग को सबसे पहले तैयार करो। वो खुद से बोल रहा है कि देखो भाई साहब, अगर किसी लड़की को प्रपोज करना है तो सबसे पहले अपने माइंड को प्रिपेयर करो, तैयार करो।
If you think, अगर तुम सोचते हो, वो खुद को ही बोल रहा है कि if you think, अगर तुम ये सोचते हो अबाउट it to long, काफ़ी लंबे समय तक तुम, तुम किसी बात को सोचो, और वेवर, या फिर किसी बात पर अगर तुम टिके नहीं रहो, talk about it too much, उसके बारे में खूब बातें करो, and wait for the ideal woman, और एक आदर्श महिला का इंतज़ार करो जो तुम्हारे लाइफ में आएगी, और फॉर ट्रू लव, या फिर किसी सच्चे प्यार की तलाश करो, you will never marry, तुम्हारी कभी शादी नहीं होगी अगर तुम ऐसे महिला के, किसी आइडियल महिला के इंतज़ार में हो या फिर सच्चे प्यार के तलाश में हो, तो फिर तुम्हारी शादी कभी नहीं होगी। बर्र, it's so cold, बाप रे बाप, बहुत ठंडा है। और वह वाकई भी अपने लोगों के इधर भी बहुत ठंडा है, ठीक। Natalia Stepanova is an excellent housekeeper, Natalia जो है वो एक एक्सेलेंट हाउसकीपर है, बहुत ही अच्छा गृहिणी है वो। She is not bad looking, और वो देखने में भी ख़राब नहीं है। And she is got some education, और उसने कुछ पढ़ाई भी की है। What more could I ask for, और मैं क्या पूछूंगा उससे। ओह, I am so nervous, ओह मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हूँ। I can hear a buzzing in my ears, मेरी, मेरे कान गूंज रहे हैं, मैं अपने कान में बजिंग, मेरे कान में बजिंग हो रही है। ड्रिंक सम वाटर, फिर वो थोड़ा पानी पीता है। It would be best for me to get married, मेरे लिए अच्छा ही होगा कि अब शादी कर लें। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले ये, I am thirty five years old already, मैं देखूँ कि मैं जो हूँ वो पैंतीस साल का हो ही चुका हूँ। वो खुद से बातें कर रहा है। And that as they say, और जैसा कि उन लोगों ने कहा, is a critical as, कि ये जो है वो एक क्रिटिकल एज है शादी करने के लिए, क्योंकि इसके बाद हो सकता है कि लड़की भी ना मिले, कोई लड़की शादी भी ना करे मुझसे। एंड then, और तब, I have to start leading a steady and regular life, और उसके बाद मैं एक एकदम एकदम शांत और एकदम रेगुलर लाइफ में जीऊँगा, क्योंकि शादी से पहले किसी भी व्यक्ति की जो लाइफ होती है वो रेगुलर नहीं होती है। मतलब एक नियमित जो जीवन होता है, उसकी जो दिनचर्या होती है, जो, जो डेली रूटीन होता है वो रेगुलर नहीं होता है। जब मन हुआ, जो मन हुआ कर लिए, जहाँ मन हुआ चले गए, जो मन हुआ खा लिए, एक रेगुलर लाइफ नहीं होता। तो वो उस वो अपने वो खुद को बोल रहा है कि अब मैं एक स्टडी और रेगुलर लाइफ में स्टार्ट करूँगा जीना। I have got a heart condition, मेरे दिल में भी थोड़ा थोड़ा तकलीफ़ है, प्रॉब्लम है, समस्या। मैंने आपको शुरू में ही बोला था कि एक ऐसा आदमी है जो जिसके शरीर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसको लगता है कि इसके शरीर में प्रॉब्लम है, ठीक। तो वो अब सोच रहा है अपने बारे में कि मुझे हार्ट कंडीशन भी, थोड़ा दिल का भी प्रॉब्लम है। With palpitation all the time, हमेशा मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कता रहता है। I have got an awful temper, और जो मेरा जो टेम्पर है, जो मेरा जो गुस्सा है, वो भी हमेशा एकदम बहुत ज़्यादा रहता है। And I am always getting terribly wrought up, और मैं हमेशा परेशान रहता हूँ, चिंतित रहता हूँ, बुरी तरीके से चिंतित रहता हूँ। राउट अप मतलब होता है चिंतित होना। इवन now, अब भी my lips are trembling, मेरे जो होठ हैं वो कपकपा रहे हैं। And my right eyelid is twitching, और मेरा जो दाहिना जो मेरा आईलिड है, जो मेरी पुतली है, वो ट्विच हो रही है, मतलब ऐसे फरफरा रही है। But the worst thing is, और सबसे बुरी बात तो ये है कि when I try to sleep, कि जब मैं सोने का प्रयास करता हूँ, the instant I get to bed and I start dropping off, और मैं बेड पर जाता हूँ और एकदम सो जाता हूँ, जैसा कोई, जैसे कोई मर गया हो उसी तरह से बेड पर जाते ही मैं एकदम मर जाता हूँ, सो जाता हूँ। Something stabs me in my left side, लेकिन मेरे लेफ्ट साइड में ऐसा लगता है कि कुछ चुभ रहा है, चाकू की तरह कोई स्टैब कर रहा है, चाकू घोंप रहा है मेरे लेफ्ट साइड में। उफ। एंड it's cut cuts, और ऐसा लगता है कि कट गया है, right through my shoulder straight into my head, मेरे शोल्डर से लेकर के, कंधे से लेकर के और मेरे सर तक ऐसा लगता है मानो किसी चीज़ से कट गया हो, इतना दर्द करता है। I jump like a lunatic, और मैं एक ल्यूनेटिक की तरह, पागल की तरह उछल पड़ता हूँ, कूद पड़ता हूँ। वॉक अबाउट अ लिटिल, थोड़ा भी अगर मैं टहल लूँ, and then I lie down again, और फिर मैं अगर थोड़ा टहलने के बाद अगर मैं सोऊं, but the moment I start to doze off, और थोड़ा टहल लूँ और अगर मैं थोड़ी देर के लिए अगर मैं लेट जाऊँ बस, तो मैं नींद पर जाता हूँ, सो जाता हूँ। I feel it in my side again, और तब फिर मुझे जैसे ही सोता हूँ तो मेरे साइड में फिर से लगता है कि कुछ चुभ रहा है, कोई चाकू घोंप रहा है। And it keeps on and on for at least twenty times, और ये कभी बीस बार कम से कम ऐसा दर्द होता है मुझे, कम से कम बीस बार, और उससे ज़्यादा बार भी हो सकता है। ठीक, ये खुद में ही बातें कर रहा था कि तभी नटालिया जो है वो इंटर करती है और अब लोमोव और नटालिया के बीच में बात शुरू होगी। Natalia Stepanova and Lomov. Natalia entering, Natalia प्रवेश करते हुए वो बोलती है, आह इट्स यू, अच्छा तुम हो। एंड पापा सेड, और पापा ने कहा, एक कस्टमर हैड कम, कि एक कस्टमर आया है, एक ग्राहक आया है। देखिए चुबुकोव जो था अपनी बेटी को जाके बोलता है कि एक कस्टमर आया है, फॉर द मर्चेंडाइज, व्यापार करने के लिए। How do you do Ivan Vasilievich, कैसे हो इवान वेसिलविच। लोमोव, लोमोव जो है, लोमोव कहता है, इसका पूरा नाम Ivan Vasilievich. How do you do, तुम कैसी हो। माई एस्टीम्ड नटालिया स्टेपानोवा, मेरी प्यारी स्टेपान, मेरी प्यारी स्टेपानोवा नटालिया, तुम कैसी हो। नटालिया कहती है, I am sorry about my apron, कि मैं I am sorry क्योंकि मैं एप्रॉन पहन कर आ गई। एप्रॉन जो है वो एक ड्रेस होता है जो घर में जो महिला जो है किचन में काम करते हुए पहनती है वो। एंड नॉट बीइंग ड्रेस्ड, और मैं अच्छे कपड़े पहन कर नहीं आई इसलिए I am sorry. We are shelling peas for drying, हम लोग, उम, पीस को, मटर के दाने छिल रहे थे उसे सुखाने के लिए, ठीक। Where have you been yourself, तुम कहाँ हो इतने दिनों से। Have a seat, बैठ जाओ। Would you like a bite of lunch, थोड़ा लंच करोगे? तो लोमोव कहता है thank you so much but I have already eaten, thank you so much लेकिन मैंने पहले ही खा लिया है। नटालिया कहती है well then have a cigarette, तब फिर एक सिगरेट ले लो। The matches are over here, माचिस वहाँ पर रखी है, सिगरेट ले लो एक। The weather is magnificent today, आज का जो मौसम है वो बहुत ही शानदार है, एकदम ठंड का मौसम है। बट यस्टरडे, लेकिन कल, it rained so hard, बहुत ज़्यादा बरसात हुई, that the man couldn't do a thing all day, लेकिन क्यों, और इतनी बरसात हुई कि कोई भी व्यक्ति कोई भी काम न कर सका पूरे दिन, पूरे दिन बरसात होती रही। How much hay did you get done, मतलब तुमने कितने घास काट लिए। देखिए ये सब क्या करते थे, मतलब वो शायद ये पशुओं, पशु पालते थे और पशुओं के लिए जो चारागाह होता है, बड़े बड़े चारागाह, वहाँ पर वो घास उगती है, घास को काट करके पशुओं के लिए चारा काटा जाता है। लेकिन बरसात हो गई तो चारा नहीं काट पाए, तो इसलिए वो नटालिया पूछती है कि how much हे, हे का मतलब होता है घास, जो जानवरों के लिए घास काट कर उसको सुखा के रख लिया जाता है और बाद में उसको खिलाया जाता है चारा, वही उसे ही कहते हैं हे। तो वो पूछती है कि तुमने कितना घास काट लिया अपने जानवरों के लिए। Can you imagine, क्या तुम इमेजिन करोगे, I was so greedy that I had the whole meadow mown, मैं इतनी लालची थी कि मैंने पूरे मीडो, मीडोज का मतलब होता है घास का मैदान, ठीक है, मैं बार बार मीडो ही बोलूँगा क्योंकि घास का मैदान बहुत बड़ा हो जाता है, तो मीडोज का मतलब होता है घास का मैदान जिसमें घास उगाया जाता है जानवरों के चारे के लिए, ठीक। तो वो कहती है कि मैं इतनी ग्रीडी हो गई, मैं इतनी लालची थी, that I had the whole meadow, मैंने पूरे मीडो को मोन कर दिया, घास काट दिया। And now I regret it, और अब मैं पछता रही हूँ क्योंकि कल ही मैंने वो घास काटा था, कटवाया था और कल ही बरसात हो गई, पूरा डूब गया। I am scared, मैं डरी हुई हूँ कि that all my hay may rot, कि मेरा जो सारा हे है, जो सारा चारा है वो सड़ जाएगा। I should have waited, मुझे थोड़ा वेट करना चाहिए था। बट what is this, लेकिन ये क्या। I do believe you are wearing a morning coat, मुझे, मैं, मैं देख रही हूँ कि तुमने एक मॉर्निंग कोट पहना है। How original, कितना अच्छा है। Are you going to a ball और समथिंग, क्या तुम कोई गेंद खेलने के लिए या कहीं पर जा रहे हो। इंसिडेंटली, संयोग से you are getting quite handsome, तुम बहुत ही सुंदर दिख रहे हो। बट ऑनेस्टली, लेकिन honestly, why are you all dolled up, लेकिन तुमने इतने अपना अपने आप को क्यों सजा सजाया है, संवारा है। तो लोमोव नर्वसली, एकदम नर्वस होते हुए लोमोव बोलता है। अब देखिए इसके पिता से तो बात कर लिया, अब डायरेक्ट लड़की को प्रपोज करना है शादी के लिए, तो नर्वस तो होगा ही बंदा। You see, देखो, माई एस्टीम्ड Natalia Stepanova, मेरी प्यारी Natalia Stepanova, the fact is I have made up my mind to ask you to listen to me. मैंने, असली बात यह है कि मैंने, मैं यहाँ सोच कर आया हूँ कि मैं तुम्हें कुछ बताऊँ, तुम मुझे सुनो थोड़ी देर, इसलिए मैं चाहता हूँ। Naturally you will be surprised, naturally तुम सरप्राइज हो जाओगी, एंड इवन एंग्री, और हो सकता है कि गुस्सा भी हो जाओ, बट I, लेकिन मैं अभी वो बोल नहीं पा रहा है बेचारा। असाइड, बगल में बोलता है कि God it is too cold, है भगवान बहुत ठंड है, ठंड के मारे उसके होठ कप कपा रहे हैं और वो कुछ बोल नहीं पा रहा है। नटालिया बोलती है what is it, फिर पाउज, थोड़ी देर रुक के, वेल, क्या बात है बोलो। लोमोव बोलता है I will try to be brief, मैं शॉर्टकट में बताने का प्रयास करता हूँ। अब वो बोलना शुरू करता है, ठीक, पहले वो अब स्वाभाविक है किसी को मैरिज के लिए प्रपोज करेगा तो वो बेचारा अपने बारे में तो कुछ बोलेगा ही, अपने एक दूसरे के बारे में तो कुछ रिलेशन निकाल के कुछ ऐसी बातें बोल के ही ना प्रपोज करेगा, सीधा तो नहीं बोल देगा will you marry me, ठीक है। तो वो कुछ बोल रहा है अपने बारे में, क्या बोल रहा है देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं, और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कैसा लगा ये नाटक। और भी बहुत सारे वीडियोस बने, आप ज़रूर देखें। कहते हैं, वो कहता है Lomov, I will try to be brief, मैं शॉर्टकट में बताता हूँ। You are well aware, तुम्हें भली भांति पता है, माई एस्टीम्ड Natalia Stepanova, मेरी सम्मानित Natalia Stepanova, तुम्हें भली भांति पता है, दैट कि for a long time now, काफ़ी समय से, in fact since my childhood, जबकि मेरे बचपन से ही, I have had the honour of knowing your family, मुझे तुम्हारे परिवार को जानने में बहुत इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट रहा है, रुचि रहा है। माई लेट आंट, मेरी जो आंटी थी, मेरी जो चाची थी जो मर चुकी हैं, एंड हर हस्बैंड, और उनके जो पति थे, whose estate as you know I inherited, उनकी ज़मीन जायदाद तुम्हें जैसा कि तुम जानती हो, जिसका मालिक अब मैं हूँ, उन्होंने सारी ज़मीन मुझ मेरे नाम लिख दिया है। ऑलवेज हेल्ड योर फादर, हमेशा तुम्हारे पापा and your late mother in utmost esteem, और वो हमेशा जो थे वो दोनों चाचा चाची मेरे, वो हमेशा तुम्हारे पापा और तुम्हारे माँ के साथ भी, जो तुम्हारी माँ तो मर चुकी है, तो तुम्हारी जो लेट मदर है उनके साथ भी वो एकदम एस्टीम्ड रहते थे, एकदम परस्पर संबंध था उनका, मिल मेल जोल वाला संबंध था। The Lomov family and the Chubukov family, Chubukov family, जो लोमोव फैमिली और चुबुकोव फैमिली है, have always maintained extremely friendly, हमेशा एक दूसरे के साथ फ्रेंडली रहे हैं, दोस्ती दो, दोस्ताना रहा है। वन माइट इवन से, कोई भी कह सकता है इंटीमेट रिलेशन, ऐसा कह सकते हैं कि एक इंटीमेट रिलेशन रहा है हमारे परिवार का और तुम्हारे परिवार का, तुम्हारे फैमिली का एक आंतरिक संबंध रहा है, एक अच्छा संबंध रहा है। फर्दर मोर, उसके आगे एज you know, जैसा कि तुम्हें पता ही होगा, my property borders on yours, कि मेरी जो ज़मीन है वो तुम्हारे ज़मीन से लग कर गई है। परहैप्स शायद you will be so kind as to recall that, बहुत कृपा होगी, मतलब तुम बहुत दयालु होगी कि टू रिकॉल, कि तुम याद करो, that my ox meadows, कि मेरा जो वो बैल का जो मीडोज है, जो घास का मैदान है जिसमें बैल चढ़ते हैं, run along your birch forest, तुम्हारा जो बर्च फॉरेस्ट है उससे सटकर जो है मेरा ऑक्स मीडोज गया है, वो जो ज़मीन है, वो जो मीडोज है वो। बर्च फॉरेस्ट क्या होता है? छोटे छोटे पेड़ पौधों का एक जंगल जो होता है उसे बर्च फॉरेस्ट कहते हैं। तो वो कहते हैं, वो कहता है कि तुम्हारा जो बर्च फॉरेस्ट है उसी के बगल से जो ज़मीन गया है वो ऑक्स मीडोज, वो मेरा ही है, मैं तुम्हें याद दिला दूं। अब देखिए कहानी में ट्विस्ट। नटालिया कहती है excuse me for interrupting you, excuse me for interrupting you, मैं इंटरप्ट कर रही हूँ, बाधा बाधा डाल रही हूँ, बीच में टोक रही हूँ, उसके लिए मुझे माफ़ कर देना। You said my ox meadows, तुमने कहा मेरा ox meadows, are they yours, क्या वे जो ऑक्स मीडोज हैं वो तुम्हारे हैं? लोमोव कहता ऑफ कोर्स, बिल्कुल। नटालिया कहती है oh come now, the ox meadows belong to us not you, वो जो ऑक्स मीडोज है वो हम लोगों का है, तुम्हारा नहीं है। लोमोव कहता है ओह no they are mine, अरे नहीं वो मेरे ही हैं। Dear Natalia Stepanova, dear Natalia Stepanova, वो मेरे ही हैं। नटालिया कहती है दैट्स न्यूज़ टू मी, ये तो नई बात है मेरे लिए। How did they ever get to be yours, वो तुम्हारे कैसे हो गए?
तो लोमोव कहता है what do you mean, क्या तुम्हारा, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? I am talking about the ox meadows that are wedged in between your birch forest and the burnt marsh. तुम्हारा जो बर्च फॉरेस्ट है और जो बर्न्ट मार्श है, जो दलदली ज़मीन है, उसके बीच से जो घास का मैदान गया है वो मेरा ही है, मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो नटालिया कहती है एग्जैक्टली वही तो, दे आर आवर्स, वे मेरे हैं, वे हमारे ज़मीन है, तुम्हारे कहाँ से हो गए? तो लोमोव कहता है नो यू आर मिस्टेकन, नहीं तुमसे कोई गलती हुई है, dear Natalia Stepanova, they are mine, वो मेरे हैं। फिर नटालिया कहती है डू बी रिस्पॉन्सिबल, देखो रिस्पॉन्सिबल बनो, बेवकूफ़ वाली बात मत करो। Ivan Vasilievich, since when have they been yours, वो कब से तुम्हारे हो गए? लोमोव, सिंस व्हेन, कब से? They are, they have always been ours, वे तो हमेशा से हमारे हैं। As far back as I can remember, जब से मुझे याद है तब से तो वो ज़मीन मेरे ही हैं। तो नतालिया कहती है excuse me but this is too much, मुझे माफ़ करना लेकिन ये बहुत ज़्यादा हो रहा है। अब वो नटालिया को गुस्सा आ रहा है बात पर। तो लोमोव कहता है you can look at the documents, तुम डॉक्यूमेंट्स देख सकती हो डियर नटालिया स्टेपानोवा, तुम डॉक्यूमेंट्स देख सकती हो, कागज है मेरे पास। एट वन टाइम, एक समय पर, there were some quarrels about the ox meadows, उस ऑक्स मीडोज के लेकर के को लेकर के कुछ झगड़ा था शुरू शुरू में। यू आर क्वाइट राइट, तुम बिल्कुल सही हो, तुम बिल्कुल ठीक बोल रही हो कि वो तुम्हारे थे, ऐसा था, झगड़ा था, लेकिन अब, अब नहीं है, अब वो मेरे, हमारे ज़मीन हो चुके हैं, कानूनी तौर पर वो ज़मीन अब। बट नाउ, लेकिन अब, एवरी वन नोज, प्रत्येक व्यक्ति जानता है, दे आर माइन, कि वो मेरे हैं। वाई आर्ग्यू अबाउट इट, अब इसके बारे में आर्ग्यू, तर्क वितर्क क्यों करें। If you will permit me to explain, अगर तुम मुझे, वो लोमोव बोल रहा है कि if you, if you will permit me, अगर तुम मुझे परमिशन दो एक्सप्लेन करने का, तो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। और वो एक्सप्लेन करने लगता है, क्या बोलता है कि माई आंट्स ग्रैंड मदर, कि मेरे चाची की जो ग्रैंड मदर थी, जो मेरे चाची की जो दादी थी, लेंट देम, उधार दिया था उस ज़मीन को, to your paternal great grandfathers, तुम्हारे जो, जो पैटर्नल जो ग्रेट ग्रैंडफादर्स थे, मतलब तुम्हारे दादा के जो पिताजी थे, उनके जो किसान थे, उनके पास जो किसान लोग थे, फॉर पिजेंट्स मतलब होता है किसान, फॉर एन इंडेफिनिट पीरियड, एक अनंत पीरियड के लिए, एक अनिश्चित काल के लिए हमारे दा-, हमारे चाची के दादा ने उन्हें दिया था, एंड फ्री ऑफ चार्ज, और बिना किसी चार्ज के दिया था। In return for their firing her bricks, और उन लोगों का, वो जो किसान थे, वो ईंटा भट्टी का, ईंटा भट्टी आप लोग देखते, देखे होंगे, जहाँ पर ईंटों को मिट्टी का पहले साइज काटा जाता है ईंट का, उसको आग में पकाया जाता है। तो ईंट पकाने का जो बिजनेस था, जो काम था, उसको फिर से चलाने के लिए मेरे चाची के दादी ने तुम्हारे ग्रेट ग्रैंडफादर्स को वो ऐसे ही दिया था, उनके, उनको नहीं, उनके किसान को, उनके किसानों को, उनके नौकरों को दिया था कि वो ईंट का काम करे। Your grand, your great grandfathers, तुम्हारे जो परदादा थे, उनके जो पीजेंट्स थे, उनके जो किसान थे, used the meadows free of charge for some forty years. उन किसानों ने उस घास के मैदान का बिना किसी चार्ज के 40 साल तक इस्तेमाल किया। And began thinking of them as their own, और 40 साल तक यूज़ करने के बाद उन लोगों को ऐसा लग, लगने लगा कि वो ज़मीन उनकी ही है। एंड then, और तब आफ्टर द इमेंसिपेशन, और जब इमेंसिपेशन हुआ, when a statute was passed, जब एक कानून पास हुआ, जब मतलब कानूनी लड़ाई लड़ी गई, उसके बाद उस ज़मीन का पूरा क्लियर हो गया कि वो ज़मीन जो है वो फ्री हो गया उन किसानों से, किसानों ने वो ज़मीन छोड़ दी और वो ज़मीन तब से हम लोगों की है। ठीक, इन्होंने तो क्लियर कर दिया लोमोव ने। अब नटालिया कहती है, you have got it all wrong, तुम ने एकदम गलत समझा है, तुमको कुछ पता ही नहीं है। Both my grandfather and great grandfather, मेरे दादा और मेरे परदादा, regarded their property as reaching all the way to the burnt swamp, जो बर्न्ट स्वैम्प है, जो ज़मीन है, उसी को लेकर के, which means that the ox meadows were ours, मतलब बर्न्ट स्वैम्प से लेकर के वो पूरी की पूरी, वो जो जंगल था, वो जो दलदल था, पूरी की पूरी ज़मीन हम लोगों की थी। सबको पता है, हमारे दादा परदादा के समय से ही है। I don't understand how annoying, मुझे समझ नहीं आ रहा है कितना घिनौनी बात कर रहे हो तुम। तो लोमोव कहता है, I will show you the documents Natalia Stepanova, मैं तुम्हें डॉक्यूमेंट दिखाऊंगा नतालिया, डोंट वरी। तो नतालिया कहती है, नो you are joking और ट्राइंग टू टीज मी, तुम या तो जोकिंग, तुम या तो मजाक कर रहे हो या मुझे चिढ़ाने का प्रयास कर रहे हो। What a surprise, क्या आश्चर्यजनक बात है, क्या सरप्राइज, ये तो एकदम सरप्राइज हो गया। We have owned the land for practically 300 years, लगभग 300 सालों से हम लोग प्रैक्टिकली उस ज़मीन के मालिक हैं। भले हमारे पास कागज़ नहीं है, वो भी मानती है कि हमारे पास कागज़ नहीं है वो, लेकिन प्रैक्टिकली तो 300 सालों से तो वो, वो उसी ज़मीन पर है। एंड now, और अब suddenly we are told it's not ours, और अचानक से कोई मुझ हम लोगों को कहता है कि ये हमारी ज़मीन नहीं है। I am sorry, मुझे माफ़ कर देना Ivan Vasilievich, but I just can't believe my ears, लेकिन मुझे अपने कानों पर भरोसा नहीं हो रहा है। Those meadows don't mean a thing to me, वो जो मीडोज है वो मेरे लिए सिर्फ एक ज़मीन का टुकड़ा नहीं है। द होल एरिया, वो पूरा का पूरा जो एरिया है, probably doesn't come to more than forty acres, वो 40 एकड़ से ज़्यादा नहीं है।
It's worth about three hundred roubles roubles ये करीब 300 रूबल से ज़्यादा का वो जो ज़मीन है वो 300 रूबल से ज़्यादा का है, उसकी कीमत 300 रूबल से भी ज़्यादा है। रूबल जो है वो रूस, जैसे इंडिया में रुपया चलता है उसी तरह रूस में रूबल चलता है। But I am terribly upset by the injustice of it all. देखो वो 40 एकड़ से ज़्यादा का नहीं है और वो 300 रूबल से भी ज़्यादा का नहीं है, लेकिन पैसे की बात नहीं है, ज़मीन की बात नहीं है, बट लेकिन I am terribly upset by the injustice of it all, लेकिन मैं इस पूरे अन्याय से एकदम परेशान हो गई। तुमने जो ये अन्याय भरी बात करी कही है उससे मैं एकदम अपसेट हो चुकी हूँ। You can say what you like, तुम्हें जो मन है बोलो, but I simply can't stand injustice, लेकिन मैं अन्याय का साथ नहीं दूंगी। तो लोमोव बोलता है please listen to me, please सुनो मेरी बात। आई बिसीच यू, बिसीच का मतलब होता है प्रार्थना करना, विनती करना, मैं तुमसे विनती करता हूँ, सुनो। योर पैटर्नल ग्रेट ग्रैंडफादर्स, तुम्हारे जो परदादा थे और ग्रैंड ग्रेट ग्रैंडफादर्स पीजेंट्स, तुम्हारे परदादाओं के जो, तुम्हारे परदादा के जो किसान थे, किसान लोग थे, as I have already had the honour of telling you, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया है, fired bricks for my aunt's grandmother, वे हमारे आंटी के दादी के लिए ईंट पकाते थे। Now my aunt's grandmother wishing to do them a favour in return, और इसी के लिए मेरी दादी ने उन लोगों को वो ईंट पकाने का काम बंद हो गया था, तो मेरी दादी ने फिर से दे दिया कि चलो भाई तुम लोग अपना फिर से ईंट पकाने का जो काम है वो लोग तुम लोग करो अपना, ठीक है, गुजारा करने के लिए हमारी दादी ने, मेरे चाची की दादी ने वो तुम्हारे दादा के किसानों को वो ज़मीन दिया था। ठीक, मेरी बात को समझो, हमारे पास डॉक्यूमेंट्स है, लोमोव बोल रहा है। मतलब बेचारा गया था शादी की बात करने और वो ये बात कहाँ से कहाँ जा रही है भाइयों। ठीक, छन से जो टूटे कोई सपना, उसका जो सपना था वो लग रहा था कि छन से टूट चुका है शादी करने का सपना। जग सुना सुना लगे। खैर, अब नतालिया बोलती है ग्रैंडफादर, ग्रैंड मदर, आंट, मतलब I don't know what what you are talking about, मैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है तुम क्या क्या बोल रहे हो, किसके बारे में बात कर रहे हो। The meadows are ours and that's that, वो ज़मीन हमारा है, वो मीडोज हमारा है, बस इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं पता है। फिर लोमोव कहता है दे आर माइन, वो हमारा है, वो मेरा है। नतालिया बोलती है दे आर आवर्स, वो हमारा है। You can keep arguing for two days, तुम दो दिनों तक बहस करते रहो। You can put on fifteen morning coats, तुम पंद्रह मॉर्निंग कोट पहन लो जैसा अभी तुमने पहना है, इफ यू लाइक, अगर तुम्हें तुम तुम पहनना चाहो, बट दे आर आवर्स, लेकिन वो जमीन हमारा है, हमारा है, हमारा है।
फिर नतालिया कहती है आगे, I don't desire your property, मुझे तुम्हारे ज़मीन की इच्छा बिल्कुल नहीं है। But I don't care to lose mine, लेकिन मैं अपना ज़मीन भी खोना नहीं चाहती। Do as you like, तुम्हें जो मन हो करो। Lomov, I don't need the meadows, देखो मुझे उस मीडोज की कोई ज़रूरत नहीं है। Natalia Stepanova, but it's the principle of the thing, if you want I will give them to you. देखो मुझे उस ज़मीन, मुझे उस ज़मीन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर तुम चाहो, if you want I will give them to you, वो ज़मीन मैं तुमको दे दूंगा। Natalia, it would be my privilege to give them to you, it would be my privilege, ये मेरा विशेषाधिकार होगा कि वो मैं तुम्हें दूं, वो मेरा विशेषाधिकार होगा क्योंकि वो ज़मीन तो मेरा है ना, they are mine, वो मेरा है। All this, all this is rather odd to put it mildly, वो लेकिन ये जो उसमें से थोड़ा भी देना वो अन्याय हो जाएगा, बुरा होगा, क्योंकि वो पूरा का पूरा ज़मीन मेरा है। Ivan Vasilievich, up till now, अभी तक, we have always considered you a good neighbour and friend, अभी तक हम लोग तुम्हें बस एक अच्छा पड़ोसी और एक अच्छा दोस्त समझते थे। लास्ट ईयर, पिछले साल, अब वो गिना रही है अपना काम, पिछले साल we let you borrow our threshing machine, हमने तुम्हें अपना थ्रेशिंग मशीन भी दिया था, घास काटने वाली machine. And as a result, और परिणाम स्वरूप, we couldn't finish our own grain until November, नवंबर तक भी हम लोग अपना घास जो है, अपना अनाज नहीं काट पाए। And now you are treating us like gypsies, और अभी तुम लोग हम तुम हमारे साथ जिप्सीज की तरह व्यवहार कर रहे हो। देखिए जिप्सीज जो है वो वहाँ की दक्षिण उधर रसिया में जो एक बंजारा टाइप का होता है, जो लोग जिन्हें लोग देखते होंगे आप लोग अगल बगल में, जो बहुत अभी तो ऐसा नहीं होता है, उस ज़माने में जो छोटी जाति होती थी तो उसके साथ बुरा व्यवहार होता था। तो उस, उस वहाँ की जाति रसिया की जिप्सीज थी। तो वो कहती है कि तुम हम तुम हमारे साथ जिप्सीज की तरह बिहेव, बिहेव कर रहे हो, ट्रीट कर रहे हो। You are giving me my own land, तुम मुझे मेरी ही ज़मीन देना चाहते हो, दे रहे हो। एक्सक्यूज मी, माफ़ करना, but that's not a neighbourly thing to do, लेकिन ये किसी पड़ोसी के पड़ोसी का काम नहीं है। टू माय माइंड, मेरे हिसाब से, it's impertinent if you care to, ये जो है वो इम्पर्टिनेंट है, अभद्र व्यवहार है अगर तुम सोचो तो। फिर लोमोव कहता है, are you trying to tell that I am a land grabber madam, क्या आप, क्या तुम ये कहना चाह रही हो कि मैं एक ज़मीन हथियाने वाला हूँ? Madam, I have never seized anyone else property, देखो मैडम मैंने कभी भी किसी की प्रॉपर्टी नहीं सीज की है, जब्त की है, हथियाई है गलत तरीके से। And I won't allow anyone to say I have, और मैं किसी को इस बात की अनुमति भी नहीं दूंगा कि वो ये बोले कि मैंने किसी की ज़मीन हथियाई है। Hurries over the carafe and drink some water. उसने वो कैरेफ उठाया, वो सुराही पानी वाला, और थोड़ा पानी पिया। लोमोव, उसका गला सूखने लगा बोलते बोलते। The ox meadows are mine, वो जो घास का मैदान है वो मेरा है। नटालिया बोलती है दैट्स नॉट ट्रू, ये सच नहीं है। They are ours, वो ज़मीन हमारी है। लोमोव, दे आर माइन, वो मेरी है। दैट्स नॉट ट्रू, ये सच नहीं है। I will prove it to you, मैं साबित कर दूंगी। I will send my men over to mow them this afternoon, मैं इसी दोपहर वहाँ पर अपने आदमियों को भेजती हूँ घास काटने के लिए। Lomov, what? Natalia, my men will be there this afternoon, मेरे आदमी इस दोपहर तक, आज ही दोपहर तक मेरे आदमी उस मैदान में होंगे। लोमोव बोलता है I will kick them out, मैं उन्हें लात मारकर भगा दूंगा। नटालिया बोलती है यू वॉन्ट डेयर, तुम्हारी हिम्मत नहीं होगी। लोमोव बोलता है क्लचिंग एट हिज हार्ट, अपना दिल थाम करके। The ox meadows are mine, वो, वो जो ऑक्स मीडोज है वो मेरा है। डू यू हियर, क्या तुमने सुना? माइन, मेरा है। नटालिया बोलती है स्टॉप शाउटिंग, चिल्लाना बंद करो please. You can shout your lungs out in your place, तुम अपने जगह पर चिल्लाना। But I must ask you to control yourself here, लेकिन मैं तुम्हें बोलना चाहूंगी कि यहाँ पर कंट्रोल करके रखो खुद को। Lomov, madam if it were not for these awful, अगर ये ऑफुल नहीं होता, एक्सक्रूशिएटिंग पल्पिटेशंस, जो कष्टदायी जो धड़कन है, मेरी घबराहट अगर नहीं बढ़ती, and the veins throbbing in my temples, और जो नस है वो तेजी से नहीं दौड़ती, I would speak to you in a totally different way, मैं तुमसे दूसरे तरीके से बात करता। शाउटिंग, चिल्लाते हुए, the ox meadows are mine, वो जो ऑक्स मीडोज है वो मेरे हैं, मेरे हैं, मेरे हैं। वो कहता है कि अगर मेरा दिल का धड़कन अगर जोर जोर से नहीं धड़क रहा होता और जो मेरे नसों में खून अगर तेज़ी से नहीं दौड़ रहा होता, मतलब उसकी तबीयत ख़राब होने लगी थी लोमोव की, तो मैं तुमसे और भद्दे तरीके से बात करता। उसके बाद वो कहता है the ox meadows are mine, वो जो ऑक्स मीडोज है वो मेरे हैं। नटालिया कहती है आवर्स, हमारे हैं। वो कहता है मेरे हैं। वो कहती है हमारे हैं। वो कहती है, वो कहता है मेरे हैं। तो ये सीन थ्री, तीन सीन जो है वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। वो बहुत ज़्यादा वीडियो बड़ा हो जाएगा। तो उसके आगे जो सीन है उसके बाद क्या होता है तो आप लोग दिल थाम करके देखिए कि उसकी शादी हो पाती है या नहीं हो पाती, ऐसे ही झगड़ा ही होता रह जाएगा, पता नहीं क्या होगा। तो चलिए इंतज़ार कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, bye bye, ठीक है। बहुत सारा वीडियो बना हुआ है चैनल में, आप लोग जरूर जा करके देखें। बोल दो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, बोल बोल दो।
मैं वहाँ के चल को सब्सक्राइब।
<laughs>